अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी Matar Paneer की रेसिपी। इसको बनाना बेहद आसान है और ये बहुत टेस्टी मटर पनीर बन करके तैयार होता है। तो कैसे बनता है आइए देख लेते हैं। तो चूल्हे पे मैंने कढ़ाई को रखा है। अब इसमें हम oil डालेंगे। oil अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। 1 टेबल स्पून ज़ीरा डालेंगे। 3 पीस छोटा टुकड़ा दालचीनी का डालेंगे। खुशबू आने तक इसको भून लेंगे। 3 पीस बड़े साइज़ का प्याज लिया था जिसको इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। अब इसको हम कढ़ाई में डालेंगे। अब प्याज को लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो प्याज हल्का हल्का ब्राउन होने लगा है। अब बराबर इस पे नज़र रखेंगे और कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो प्याज जो है वो अच्छी तरह से ब्राउन हो चुका है। 2 टेबल स्पून इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का paste. Taste according salt add करेंगे। 2 टेबल स्पून डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। 2 टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर। 1.5 टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर। 1 टेबल स्पून तीखी लाल मिर्च पाउडर। भरकर 2 टेबल स्पून डालेंगे धनिया पाउडर। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। इधर मैंने 2 पीस बड़े साइज़ का टमाटर लिया था और 8 से 10 पीस काजू, दोनों को मिक्सर ग्राइंडर में फाइन ग्राइंड कर लिया है। अब इसको डालेंगे। अब मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगेगी तो लाइक, शेयर और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब फ्लेम को मीडियम करके मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। तो ये देखिए मसाला जो है वो अच्छी तरह से भुना चुका है और इसका तेल भी सरफेस पे आ चुका है। तो इधर मैंने 350 ग्राम पनीर लिया है जिसके पीसेस को इस तरह से कट किया है। अब इसको हम कढ़ाई में डालेंगे। इधर मैंने एक कटोरी फ्रोज़न मटर लिया है, अब इसको डालेंगे। अब हल्की हाथों से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब इसको मिक्स कर लेंगे। 3 टेबल स्पून डालेंगे Kasuri methi. Kasuri methi डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें डालेंगे 1 टीस्पून शुगर। शुगर डालने से सारी चीज़ बैलेंस हो जाता है और बहुत ही मज़े का टेस्ट आता है। बस अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और 2 से 3 मिनट के लिए इसको कुक होने देंगे।
तो ये देखिए मटर पनीर जो है वो बन करके तैयार है। अब इसको हम सर्व करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत इजी मटर पनीर बन करके तैयार है। आप इसको चावल, रोटी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, बहुत ही मज़े का लगता है। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।